हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में। और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद ज़रूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे दोस्तों ब्लड शुगर रेंज की। जी हाँ दोस्तों, उम्र के मुताबिक कितनी होनी चाहिए आपकी ब्लड शुगर, इसके बारे में बात करेंगे और आपको बताएंगे कि नॉर्मल, प्री डायबिटिक और डायबिटिक रेंज क्या होती है। दोस्तों आज हम ये भी बात करेंगे कि हमारी ब्लड शुगर किन किन बातों पर निर्भर करती है। तो दोस्तों आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं दोस्तों कि हमारी ब्लड शुगर रेंज हमारी उम्र के ऊपर काफ़ी हद तक निर्भर करती है। यानी जब हम छोटे हैं, बड़े हैं या फिर बूढ़े हैं तो उसके आधार पर हमारा ब्लड शुगर लेवल लगातार बदलता रहता है। तो आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। और मैं आपको बताऊं दोस्तों, जो बच्चे 6 साल से छोटे हैं उनका फास्टिंग ब्लड शुगर लेवल 80 से 180 और खाना खाने से पहले का ब्लड शुगर लेवल 100 से 180 के बीच में होता है दोस्तों। और खाना खाने के बाद उनका ब्लड शुगर लेवल लगभग 180 होना चाहिए, जबकि सोते समय ये वैल्यू 110 से 200 तक हो सकती है। फिर बात करते हैं दोस्तों 6 से 12 साल के बच्चों के लिए, तो इसमें फास्टिंग ब्लड शुगर लेवल 80 से 180 के बीच में और खाना खाने से ठीक पहले का ब्लड शुगर लेवल 90 से 180 के बीच में और खाना खाने के 2 घंटे बाद का ब्लड शुगर लेवल दोस्तों 140 तक होना चाहिए, जबकि सोते समय इनका ब्लड शुगर लेवल 100 से 180 तक होता है। आगे बात करें दोस्तों 13 साल से 19 साल तक के बच्चों की, तो इनका फास्टिंग शुगर लेवल 70 से 150, जबकि खाना खाने से ठीक पहले इनका ब्लड शुगर लेवल 90 से 130 होना चाहिए। दोस्तों खाना खाने के 2 घंटे बाद इनका ब्लड शुगर लेवल 140 तक होना चाहिए, जबकि सोते समय इनका ब्लड शुगर लेवल 90 से 150 के बीच में होना चाहिए। फिर आगे बात करते हैं दोस्तों 20 से 65 साल तक के लोगों में फास्टिंग शुगर लेवल 100 से कम होना चाहिए, जबकि बिफोर मील यानी खाना खाने से ठीक पहले का ब्लड शुगर लेवल 70 से 130 तक होना चाहिए। खाना खाने के ठीक 2 घंटे बाद इनका ब्लड शुगर लेवल 180 से कम होना चाहिए दोस्तों, और सोते समय इनका ब्लड शुगर लेवल 100 से 140 तक होना चाहिए। फिर बात करें ऐसे लोगों की दोस्तों जो 65 साल से ऊपर के हैं, तो इनका फास्टिंग शुगर लेवल 90 से 130, जबकि खाना खाने से ठीक पहले इनका ब्लड शुगर लेवल 80 से 130 तक होना चाहिए। फिर दोस्तों खाना खाने के ठीक 2 घंटे बाद इनका ब्लड शुगर लेवल 180 से कम होना चाहिए, जबकि सोते समय इनकी ब्लड शुगर 100 से 150 के बीच में होनी चाहिए।
फिर दोस्तों अब बात कर लेते हैं ब्लड शुगर के डिटेल्ड चार्ट की, यानी आपको कैसे पता चलेगा कि आप डायबिटिक हैं या प्री डायबिटिक हैं। तो समझिए कि फास्टिंग शुगर लेवल की बात करें दोस्तों, तो अगर आपका ब्लड शुगर लेवल 80 से 100 के बीच में है तो आप नॉर्मल हैं, लेकिन अगर ये 101 से 125 तक जाती है रीडिंग तो आपको प्री डायबिटिक कंडीशन है, यानी आपको डायबिटीज़ होने वाली है। फिर दोस्तों 125 से ऊपर यानी 126 अगर रीडिंग आ रही है आपकी तो आपको डायबिटीज़ है। फिर खाना खाने के तुरंत बाद अगर आप अपना ब्लड शुगर टेस्ट कराते हैं दोस्तों, तो इसकी नॉर्मल वैल्यू 170 से 200 है, जबकि 201 से 230 तक प्री डायबिटिक और 231 से 300 तक डायबिटिक वैल्यू है। फिर दोस्तों खाना खाने के ठीक दो घंटे बाद अगर आपकी ब्लड शुगर वैल्यू 120 से 140 के बीच में आ रही है दोस्तों, तो ये वैल्यू नॉर्मल है। लेकिन अगर ये वैल्यू 140 से 180 के बीच में आती है तो आप समझिए कि ये प्री डायबिटिक कंडीशन है। फिर दोस्तों 180 से 200 या 200 से ज़्यादा अगर वैल्यू आती है तो आपको डायबिटीज़ हो गई है, तो ध्यान दीजिएगा इस बात को। फिर बात करते हैं दोस्तों ऐसे फैक्टर्स की जिनसे आपका ब्लड शुगर लेवल दिन भर प्रभावित रहता है। तो दोस्तों आप समझिए कि इसमें सबसे पहली बात है कि आपने दिन भर में क्या खाया है, इससे भी इस बात पर फर्क पड़ेगा कि आपका ब्लड शुगर लेवल बढ़ा है कि घटा है। दोस्तों आप समझिए कि आपने दिन भर में कोई दवाई खाई है क्या, या फिर कोई एक्सरसाइज की है क्या, या आप बीमार हैं और फिर उस पर्टिकुलर बीमारी की दवाई भी खा रहे हैं। फिर आगे बात करें कि क्या आप तनाव में हैं, कोई स्ट्रेस है, कोई समस्या है, तो उससे भी आपकी ब्लड शुगर प्रभावित होती है दोस्तों। और आपने दिन भर में कितना पानी पिया है, इस बात से भी आपके ब्लड शुगर पर फर्क पड़ता है। दोस्तों क्या आपने शराब पी है या आप महिला हैं और आपका मेंस्ट्रुअल पीरियड चल रहा है, तो उससे भी आपकी ब्लड शुगर लेवल प्रभावित होती है। और इन सब के अलावा एक और चीज़ है जिससे आपकी ब्लड शुगर प्रभावित होती है और वो है आपकी उम्र। जी हाँ दोस्तों, आपकी एज क्या है, इस बात से भी फर्क पड़ेगा कि आपकी ब्लड शुगर वैल्यू क्या आ रही है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आज दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।